नमस्कार। तो आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उस चैप्टर, उस अध्याय का नाम वर्ण विचार है। इंग्लिश में इसे फोनोलॉजी भी कहते हैं। वर्ण विचार, फोनोलॉजी। सबसे पहले इसमें हम लोग वर्ण जो है उस पर विचार करेंगे। जो लेटर होता है, वर्ण जो है उस पर विचार करेंगे हम लोग, उसको विस्तृत रूप से जानेंगे। तो कहा जाता है कि यह जो वर्ण होता है वह क्या होता है, किसी भी भाषा का सबसे छोटी इकाई होता है। भाषा की सबसे छोटी इकाई जो होता है वह क्या होता है, लेटर होता है, वर्ण होता है। तो भाषा हम लोग जान ही रहे हैं, भाषा क्या है, जो हमारे अंदर जो भाव है उसको आदान प्रदान करने के, व्यक्त करने का क्या है, माध्यम है। और यह जो भाषा होती है उसकी सबसे छोटी इकाई किसे माना गया है, तो वर्ण को माना गया है, लेटर को माना गया है। यह जो वर्ण होता है, जैसे क हलंत, इसको हम लोग क्या है, खंड या टुकड़ा नहीं कर सकते, उसको खंड या टुकड़ा हम लोग नहीं बांट सकते हैं। अब उसको मुख से उच्चारित ध्वनि को ही व्याकरण में वर्ण कहते हैं। व्याकरण के अनुसार अगर हम लोग देखें तो वर्ण किसे कहते हैं, जो भी मुख से वर्ण निकल, जो भी मुख से बोलते हैं हम लोग, जो भी वर्ण निकलता है, कुछ भी, अभी जैसे मैं बोल रहा हूँ तो जो भी मैं बोल रहा हूँ तो वर्णों के सहयोग से ही बोल रहा हूँ। तो व्याकरण में वर्ण उसे कहा गया है, जो भी मुख से उच्चारित ध्वनियाँ है उसको क्या है, उन्होंने वर्ण मान लिया है। वर्ण जो होता है भाषा का आधार होता है। कोई भी भाषा हो उसका जो आधार होता है वह क्या होता है, वर्ण ही होता है, उसी पर वह भाषा टिका हुआ होता है। एक सेंटेंस हम लोग देखेंगे। सेंटेंस है तोता डाली पर बैठा है। सेंटेंस क्या है, तोता डाली पर बैठा है। यह एक वाक्य है और यह वाक्य को हम लोग क्या है, तोड़ते हैं, इसको अलग-अलग करते हैं। क्या है, तोता डाली पर बैठा है।
इसको तो हम लोगों ने क्या किया, शब्दों में बांटा है। अभी शब्दों को यहाँ पे जो वाक्य में लिखा गया था उसको सभी शब्द को मैंने क्या किया, अलग कर दिया। यह जो शब्द है वह कैसे निर्माण हुआ है अब उसको देखेंगे हम लोग। जैसे यह जो शब्द है तोता, तोता का निर्माण जो है, तोता जो शब्द बना है वह ता हलंत, ता हलंत और ता हलंत में ओ की मात्रा लगा हुआ है, ओ की मात्रा लगा हुआ है। हम लोग जानते हैं <clears throat> यह जो ता हलंत जो है वह क्या है, व्यंजन है ना, स्वर तो नहीं है, यह व्यंजन है। और व्यंजन क्या होता है, व्यंजन जो होता है वह स्वरों की सहायता से बोली जाती है ना, तो इसीलिए यह ता हलंत के साथ ओ लगा हुआ है, ओ का मात्रा लगा है। उसके बाद फिर से ता है, पुनः ता है, और ता जो है पुनः उसमें भी हलंत लगा हुआ है और उसके साथ में आ की मात्रा है, आ है यहाँ पे, अर्थात इसका मात्रा यहाँ पे लगा हुआ है। तो अर्थात यह जो है, यह सब जो अभी हम लोगों ने देखा ता हलंत ओ की मात्रा या यह ता हलंत या यह सब जुड़ करके क्या है, शब्द का निर्माण हुआ था। और यह जो ता हलंत है यही क्या है, वर्ण कहलाएंगे। यह क्या कहलाएंगे, वर्ण कहलाएंगे। और यह वर्ण जो ता हलंत है उसको अब हम लोग क्या है, और टुकड़ा में और खंड में नहीं बांट सकते, उसको अब हम लोग अन्य भाग में नहीं बांट बांटेंगे। तो यह था वर्ण का टुकड़ा किए हम लोगों ने, वर्ण का टुकड़ा करके हम लोगों ने देखा कि कैसे इसका टुकड़ा किया जाता है। अन्य यहाँ पे इसी तरह का एग्जाम्पल दिए गए हैं। यहाँ पे हम लोगों ने जो देखा बात, वह यह बात थी कि जो कई शब्द है जो क्या है, अनेक ध्वनियों से मिलकर के बना हुआ है। जो भी यहाँ पे हम लोगों ने देखा उसमें हम लोगों ने पाया कि जो अनेक शब्द जो है, जैसे यह जो गए ही मान लें, तो यह जो गया है लिखा हुआ वह क्या है, अनेक ध्वनियों से मिलकर के अर्थात वर्णों से मिलकर के बना हुआ है। ध्वनि जो है किसको कहते हैं हम लोग? जो हमारे मुख से जो भी उच्चरित होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? ध्वनि कहते हैं। और वर्ण किसको कहते हैं? जो हम लोग लिख देते हैं, अर्थात ध्वनि का ही लिखित रूप जो हो जाता है वह वर्ण कहलाता है। जैसे क हलंत, इसको मैंने लिख दिया तो यह क्या कहलाएगा? वर्ण कहलाएगा। लेकिन इसको केवल क हलंत हम बोल रहा हूँ तो वह ध्वनि कहलाएगा। It is clear. तो यह थी ध्वनि और वर्ण। और हम लोगों ने यह यहाँ पे यह भी देखा कि इसमें अनेक वर्णों का योग जो हुआ है वह क्या है? शब्द कहलाएगा, वर्ण कहलाएगा। जो अनेक वर्णों का यहाँ पे जो वह मेल हुआ है, अनेक वर्णों का जो मिल मिल करके जो बना है उसको हम लोग क्या कहेंगे? तो शब्द कहेंगे। जैसे ग हलंत अ प्लस ए मिल करके क्या बना है? गए बना है। तो यह जो इसमें क्या है? अनेक वर्ण है, ग वर्ण है प्लस आ वर्ण है प्लस ए वर्ण है, और यह मिल करके क्या बना है? तो यह गए बना है। तो यह जो गए हो जाएगा वह क्या कहलाएगा? शब्द कहलाएगा, वर्ड कहलाएगा। तो इस प्रकार इसको हम लोग क्या है, परिभाषा में बांध सकते हैं। परिभाषा क्या होगा वर्ण का? तो भाषा की सबसे छोटी मूल इकाई, वह क्या होता है? मूल इकाई होता है। भाषा की सबसे छोटी मूल इकाई, मूल अर्थात प्राचीनतम, प्राचीनतम इकाई जो होता है अर्थात मूल इकाई, जिसका हम लोग क्या है, टुकड़ा या खंड हम लोग नहीं कर सकते हैं, उसका हम लोग टुकड़ा या खंड हम लोग क्या है, नहीं कर सकते हैं। ना तो उसको टुकड़ा कर सकते हैं, ना तो उसको खंड में बांट सकते हैं। तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे? वर्ण कहेंगे। उसी को क्या कहेंगे हम लोग? वर्ण कहेंगे। तो यहाँ पे हम लोगों ने वर्ण क्लियर किया। वर्ण क्या होता है हम लोगों ने देखा। वर्ण क्या होता है? तो वर्ण जो है वह कोई भी भाषा होगा उसका सबसे छोटी इकाई होता है और उसका हम लोग खंड या टुकड़ा नहीं कर सकते हैं। जो ध्वनि होता है उसी का लिखित रूप क्या होता है? वर्ण होता है। ध्वनि जो हम बोल रहे हैं वह ध्वनि है। अगर उसको मैंने लिख दिया कोई वर्णों के सहारा लेकर के तो वह क्या कहलाएगा? तो वह जो है वह वर्ण कहलाएगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। वर्ण तो हम लोगों ने देखा, अब है वर्णमाला। यहाँ पर हम लोगों ने वर्ण को तो समझ लिया, इसको तो मैंने समझ लिया। अब इसके साथ में क्या है, जुड़ा हुआ है माला। क्या जुड़ा हुआ है? माला। तो यह जो माला है, अर्थात हम लोग क्या है, अपने गर्दन में क्या पहनते हैं, कभी-कभी माला वगैरह पहनते हैं ना। तो वह जो माला है, यहाँ पे गर्दन में पहनने वाली माला की बात नहीं किया गया। और यह जो गर्दन में पहनने वाली जो माला होता है वह किससे बना होता है? तो वह जो होता है वह फूलों का बना होता है ना, वह सब फूलों का बना हुआ होता है। तो उसी तरह यहाँ पे जो माला की बात की गई है वह किसका होगा? तो वर्णों की माला होगा। यहाँ पे क्या होगा? वर्णों की माला की बात की गई है। यहाँ पे फूलों की माला की बात नहीं की गई। यहाँ क्या है? फूलों की माला, अर्थात वह जो माला बना होगा वह फूल का होगा। यहाँ पे क्या लिखा है? वर्ण माला, अर्थात यहाँ पे जो माला बनेगा वह क्या होगा? वर्णों की होगा। वर्ण तो हम लोगों ने जान गया है, समझ लिया है। तो जो वर्ण जो होता है उसको हम लोग अगर व्यवस्थित रूप में उसका जो विद्वानों ने बताया है, जो उसका फॉर्म जो है लिखने का, अगर उस तरह हम लोग लिखते हैं उसको, वर्णों को अगर हम लोग क्या करते हैं, व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। जो वर्ण है उसका जो समूह बताया गया है, ग्रुप कैसे कैसे लिखा जाएगा वह जो बताया गया है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। हिंदी में वर्णमाला, हिंदी का जो वर्णमाला है उसकी संख्या कितनी है? तो उसकी संख्या 52 है। उसकी संख्या जो है वह क्या है? तो 52 है। टोटल वर्णों की संख्या क्या है? 52 है, जिसको देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। यह जो वर्ण है, हिंदी का जो <clears throat> वर्णमाला है उसको किसमें लिखा जाता है? तो देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। और यहाँ पे कुछ हिंदी वर्णमाला के मानक रूप, अर्थात मानक रूप अर्थात जो विद्वानों के द्वारा डिसाइड किया गया है, माना गया है कि इसको ऐसा ही लिखना है, वह यहाँ पे हम लोग देखेंगे। तो यहाँ कुछ हिंदी के वर्णमाला दिए गए हैं। तो इसमें फर्स्ट जो है वह स्वर, यहाँ पे वर्णमाला जो दिए गए हैं वह क्या है, पहले स्टार्ट किया गया है स्वर से। और स्वर जो होता है वह दो तरह का होता है।
मुख्यतः दो तरह का होता है। एक हर्ष होता है जिसमें ओ, छोटी ई, छोटी उ और री आएगा। चार यह जो है वह क्या हो जाएगा, हर्ष स्वर के अंतर्गत में आएगा। और जो दीर्घ स्वर होता है वह आ, बड़ी ई, बड़ी उ, ए, ऐ, ओ, औ, यह सब क्या है, बड़े स्वर के अंतर्गत में आता है। इसकी संख्या जो होती है वह सेवन होती है। और इसके साथ साथ दो स्वर <clears throat> यह भी है, यह जो स्वर है उसी के समूह में आता है, लेकिन यह जो है वह ना तो स्वर है और ना ही व्यंजन है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, अयोग्य कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो अयोगवाह कहते हैं। इसको हम लोग, इसको हम लोग अयोगवाह कहते हैं। अयोगवाह क्यों कहते हैं इसको हम लोग, तो इसको हम लोग अयोगवाह इसलिए कहते हैं क्योंकि यह जो है इसमें क्या है, स्वर का भी गुण होता है और व्यंजन का भी गुण होता है। जैसे इसका उच्चारण जो है हम लोग करते हैं, कैसे करते हैं इसका उच्चारण, जो यह वाली है इसका उच्चारण हम लोग क्या करते हैं, अंग। तो हम लोग को लगता है कि यह जो अंग जो है और दूसरा का उच्चारण करते हैं अह, तो हम लोग को स्पष्ट रूप से पता लग रहा है कि इसके साथ अह, आ के साथ लग रहा है हा भी जुड़ा हुआ है, अंग आ के साथ लग रहा है गा भी जुड़ा हुआ है। इसीलिए यह सब जो वर्ड है, वर्ण है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो उसको अयोगवाह कहते हैं। उसको हम लोग अयोगवाह कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। यह तो हम लोगों ने स्वर देखा। स्वर क्या होता है? स्वर एक स्वतंत्र तंत्र, स्वतंत्र होता है, उसका उच्चारण हम लोग स्वतंत्र रूप से कर सकते हैं, उसमें आ, किसी अन्य की सहायता नहीं लेनी पड़ती है। अब हम लोग देखेंगे व्यंजन। व्यंजन, व्यंजन क्या है? व्यंजन हम लोग जानते हैं कि स्वरों की सहायता से बोली जाती है। तो फर्स्ट जो है का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग, इसको हम लोग क्या है, स्पर्श, इसको हम लोग क्या है, स्पर्श ध्वनि कहते हैं ना। इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो स्पर्श ध्वनि कहते हैं। इसकी जो संख्या है वह ट्वेंटी फाइव है, इसकी संख्या ट्वेंटी फाइव है। और इसके साथ दो वर्ण और जुड़े हुए हैं अभी, वह है ड़ और ड़, ड़ और ड़। इसके नीचे क्या है, बिंदु लगा हुआ है। उसके बाद आगे आते हैं व्यंजन में, तो हम लोग अंतस्थ ध्वनि पाते हैं। अंतस्थ ध्वनि सबको इसके बारे में हम लोग अंतस्थ ध्वनि, उष्म ध्वनि, संयुक्त ध्वनि, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। वो तो अंतस्थ ध्वनि जो है उसकी संख्या क्या है, फोर है। अंतस्थ ध्वनि की संख्या चार है, जो कि व्यंजन के ही अंतर्गत में आता है। उसके बाद होता है उष्म, इसकी भी संख्या चार है, फोर है। उसके बाद जो है वह है संयुक्त। संयुक्त ध्वनि जो है उसकी भी संख्या फोर ही है। और टोटल मिला के इस तरह हम लोगों ने देखा कि हिंदी वर्णमाला में वर्णों की संख्या जो है वह है फिफ्टी टू है, बावन है। अब यहाँ कुछ याद रखने वाली बात यह है कि वर्णमाला के क्रम से सही ज्ञान होने से ही हिंदी शब्दकोश देखने में आसानी होता है। वर्णमाला का जो क्रम है, यह जो दिया हुआ है, वह क्रम को हम लोग को याद रखिएगा, याद रखने रखेंगे तभी हम लोग जब डिक्शनरी, हिंदी का डिक्शनरी होगा उसमें शब्द खोजने में क्या है, आसान होगा। इसीलिए आसान होगा क्योंकि यही क्रम जो है उसी के आधार पे क्या है, वहाँ पे शब्द का दिया हुआ, शब्दों का चयन किया हुआ। अब हम लोग जो स्वर है यह वाली, उस पर बात करेंगे हम लोग। स्वर है क्या, उसको हम लोग समझेंगे, जानेंगे। तो वर्णों का जो भेद भाग है, <clears throat> काइंड्स ऑफ जो वर्ण है, तो वर्ण को हम लोग क्या है, दो भाग में बांटते हैं। वर्णों को क्या करते हैं हम लोग, दो भागों में उसको बांटते हैं। कौन कौन? तो पहला जो है स्वर है और दूसरा व्यंजन है। मुख्यतः इसका दो ही भाग है। अब हम लोग स्वर जो है उसको समझने का कोशिश करते हैं। स्वर है क्या, जो स्वर वर्ण है वह क्या है, किसको कहेंगे स्वर वर्ण, वॉवेल्स है जो वह क्या है। तो जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी ध्वनि की सहायता से होता है उन्हें स्वर कहते हैं।
वैसे वर्ण जिसके उच्चारण करते समय हमें किसी भी ध्वनि, अन्य ध्वनि की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, उसका स्वतंत्र रूप से उच्चारण होता है, तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे? स्वर कहेंगे। जैसे यह जो ग्रुप में दिया हुआ है, यह जो ग्रुप में दिया हुआ है वर्ण, इसे हम लोग अगर उच्चारण करके देखते हैं तो उसमें अन्य ध्वनि का कुछ ध्वनि नहीं सुनाई पड़ता। जैसे बोलते हैं ओ, अ बोले तो हम लोग के <clears throat> मुंह में केवल अ ही ध्वनि आता है, लेकिन अगर हम लोग उच्चारण करते हैं का, क, तो लगता है क के साथ, क के साथ अ भी आ गया है, इसीलिए यह का जो है वह क्या है, व्यंजन हो जाता है। लेकिन वहीं अगर उच्चारण करते हैं अ का, तो इसके साथ केवल आ ही आता है, या फिर आ का उच्चारण करते हैं तो आ ही आता है, या फिर ई, ई, यह सब उच्चारण कीजिएगा तो पता चलेगा इसमें स्पष्ट रूप से केवल एक ही ध्वनि स्वरित होता है, निकलता है। लेकिन वहीं व्यंजनों के साथ ऐसा नहीं होता। व्यंजन जो होता है वह स्वर, <clears throat> उसके साथ स्वर भी जुड़े होते हैं। तो यह क्या होता है, स्वर। स्वर जो होता है वह स्वतंत्र होता है, उसे किसी भी ध्वनि की सहायता से नहीं बोली जाती है, उसे कोई किसी भी ध्वनि की सहायता नहीं लेनी पड़ती है। इसकी जो संख्या है वह कितनी है, तो ग्यारह है। जो स्वर है उसकी संख्या कितनी है, ग्यारह है। <clears throat> अब हम लोग अब हम लोग आगे बढ़ते हैं स्वर का भेद। अभी हम लोगों ने स्वर देखा, स्वर जो है वह वर्ण का भेद है। अब हम लोग यह जो स्वर है उसका टाइप देखते हैं, स्वर का भेद देखते हैं। तो स्वर जो है उसका क्या है, मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है, इसका तीन भेद हैं। कौन कौन भेद है, तो भेद इसका है ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। यह सबको हम लोग एक एक करके समझेंगे। तो सबसे पहले ह्रस्व स्वर जो है वह क्या होता है, तो वे स्वर जिसके उच्चारण में बहुत कम समय लगता है। <clears throat> ह्रस्व स्वर जो होता है, शॉर्ट वॉवेल्स, इसका उच्चारण जब करेंगे तो हम लोगों को बहुत कम समय लगेगा। जैसे बोलते हैं ओ, थोड़ा सा समय लगा।
लेकिन वहीं जो दीर्घ स्वर होता है उसके उच्चारण में जो हर स्वर के अपेक्षा अधिक लगता है। जो हर स्वर है उसमें कितना वर्ड आते हैं? तो चार वर्ड आते हैं, अ, ई, उ और री, यह सब है। वहीं दीर्घ स्वर जो है वह क्या होता है, उसके उच्चारण में हर स्वर की तुलना में अधिक समय लगता है। उसके उच्चारण जब करते हैं तो हर्ष की अपेक्षा अधिक समय लगता है। जैसे हम लोग उच्चारण किए आ, क्या है उच्चारण? आ। तो इसमें हम लोग देख रहे हैं जो अ का उच्चारण किए थे अ और आ, तो इसके अपेक्षा इसमें अधिक समय लगा है, इसका दुगुना समय इसमें लगता है। तो दीर्घ स्वर में क्या होता है, हर्ष के अपेक्षा, हर्ष स्वर के उच्चारण के अपेक्षा अधिक समय लगता है। इसका जो संख्या है यहाँ पे दिए हुए हैं, कौन कौन सा हर्ष दीर्घ स्वर है या यहाँ पे, इस सब का उच्चारण करेंगे <clears throat> तो हम लोग का हर स्वर की अपेक्षा अधिक समय लगेगा। अब है गा नंबर में प्लुत स्वर। तो प्लुत स्वर किसे कहेंगे हम लोग? तो स्वर के दो भेदों के अतिरिक्त भी एक अन्य भेद माना जाता है जिसे हम लोग प्लुत स्वर कहते हैं। इसके अपेक्षा एक और भेद है, उसको हम लोग प्लुत स्वर कहते हैं। और प्लुत स्वर का संबोधन करते हुए दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है, अर्थात इससे तीन गुना समय लगता है। किससे तीन गुना समय लगता है? हर्ष जो है, हर्ष स्वर है, उससे तीन गुना समय हम लोग को लगता है। लिखते समय हिंदी में <clears throat> इसे तीन लिखते हैं, इसीलिए जब यह जो प्लुत वर्ड जो होता है उसको जब हम लोग लिखेंगे तो लिखने के स्वर के बाद उसमें क्या करते हैं, इस तरह का तीन हम लोग लिखते हैं, क्योंकि अर्थात हम लोग को समझ जाना है कि इसमें जो है उच्चारण करते समय जो समय लगेगा वह हर स्वर के तीन गुना लगेगा। जैसे हरिओम या फिर ओम, ऐसे उच्चारण करते हैं हम लोग। तो प्लुत स्वर जो होता है उसमें क्या होता है, हर स्वर के तीन गुना समय उच्चारण के समय लगता है। तो यह थे स्वर। स्वर हम में हम लोगों ने देखा स्वर का जो तीन भेद है, हर स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। हर स्वर में हम लोगों ने देखा कि कम समय लगता है उच्चारण में, वहीं दीर्घ स्वर में हम लोगों ने देखा हर से की अपेक्षा अधिक समय लगता है, और प्लुत स्वर जो है उसमें हर से तीन गुना समय लगता है। और हर जो प्लुत वर्ण होते हैं उसके बाद हम लोग हिंदी का क्या करते हैं, तीन लिखते हैं।
अब हम लोग देखेंगे स्वर की मात्राएं। सभी जो स्वर है उसकी अपनी अपनी क्या है, मात्रा है। जो ग्यारह स्वर है उसकी अपनी अपनी क्या है, मात्राएं भी हैं। हम लोग जानते हैं स्वर का प्रयोग जो है स्वतंत्र रूप से होता है, यह तो जान चुके हैं, तथा व्यंजनों के साथ मिला <clears throat> भी होता है और उसका उच्चारण हम लोग <clears throat> स्वतंत्र भी कर सकते हैं और उसको क्या है, व्यंजन के साथ भी कर सकते हैं। जो स्वर होता है उसका उच्चारण हम लोग क्या करते हैं, स्वतंत्र भी कर सकते हैं और व्यंजनों के साथ मिलाकर भी कर सकते हैं। तो व्यंजनों के साथ मिलाएंगे कैसे, तो <clears throat> इसमें क्या होता है, सभी जो स्वर हैं उसका क्या होता है, मात्राएं होता है, अपना अपना सबका मात्रा है। तो वह मात्रा को हम लोग क्या करते हैं, व्यंजनों के साथ जोड़ देते हैं और उसका हम लोग उच्चारण करते हैं। स्वर का प्रयोग स्वतंत्र रूप से भी होता है और व्यंजनों के साथ भी होता है। स्वर व्यंजनों के साथ स्वरों का मेल होता है, तब उनकी मात्रा ही लगाई जाती। जब हम लोग पढ़ें कि जब स्वर जो स्वर का मेल अगर व्यंजनों के साथ करते हैं तो वहाँ पे क्या उसकी मात्राएं जो है सबका वह लगता है। व्यंजनों के साथ लिखने के लिए अ को छोड़कर सभी स्वरों की निश्चित मात्रा होती है। अगर व्यंजन जो स्वर है, स्वर के साथ लिखने के लिए क्या है, आ को छोड़ करके सभी का क्या करते हैं, उसकी जो मात्राएं हैं वह हम लोग लगाते हैं। अर्थात जो यह अ है इसकी मात्रा नहीं होती है, यह जो अ है इसकी मात्रा नहीं होती है, अपितु यह जो है सभी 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 व्यंजन जो होते हैं, सभी व्यंजन जो है, सभी व्यंजन जो है उसमें क्या है, जुड़े होते हैं, उसमें ही क्या है, जुड़े होते हैं। जैसे हम लोग देखेंगे, जैसे हम लोग देखते हैं क, जैसे हम लोग देखते हैं क, यह जो क है अगर इसको हम लोग खंड करेंगे तो आएगा क हलंत प्लस अ। उच्चारण भी जब हम लोग क का करते हैं तो लगता है कि हम लोग साथ में अ का भी उच्चारण कर रहे हैं ना, अ का भी उच्चारण कर रहे हैं। वैसा ही अगर हम लोग खा का बात करें, अर्थात जो भी व्यंजन वर्ण होगा, जो भी व्यंजन वर्ण होगा सबके साथ जो है यह अ जुड़ा रहता है। अगर हम लोग खा का उच्चारण करें ख, तब हम लोग पाते हैं ख, खाल बोलते हैं तो लगता है कि उसके साथ अ भी बोल रहे हैं। अर्थात हम लोग यह देखा इससे कि जो भी व्यंजन है उसके साथ यह वाली अ जो है वह जुड़ा हुआ रहता है, इसका कोई मात्रा नहीं होता है। यह वाली जो है <clears throat> इसका मात्रात्मक <clears throat> जो स्वर है इसका यह मात्रात्मक गुण जो है यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे अ जो है, अ इसका कोई मात्रा नहीं होता है, हम लोग देखा यह क्या है, सभी जो व्यंजन है उसके साथ जुड़े होते हैं। वहीं आ जो है इसका मात्रा है पाई वाला, और यह <clears throat> जुड़ता है तो इस तरह का बनाता है। यह का हलंत के साथ अ का मात्रा लगेगा तो का बनेगा और शब्द जो है ऐसे दिखेगा। वहीं अगर छोटी का बात करें तो इसका मात्रा इस तरह का होता है और यह जुड़ने के बाद ऐसे हो जाता है और शब्द बनने के बाद इस तरह होता है। बड़ी ई की मात्रा इस तरह है। वहीं अगर ऊ का बात करें तो इसका मात्रा ऐसे होता है, और वर्ण के साथ जुड़ता है व्यंजन के साथ तो यह ऐसे हो जाता है। वहीं बड़ी ऊ की मात्रा इस तरह है, री की मात्रा ऐसे होती है। वहीं ए की मात्रा ऊपर में एक झंडी होगा, ऐ की मात्रा में ऊपर में दो झंडी होगा। वहीं अगर ओ की बात करें तो ओ में क्या है, एक पाई भी पड़ेगा और ऊपर भी झंडी लगेगा। और औ की बात करें तो औ में क्या होता है, <clears throat> नीचे एक पाई ऊपर दो झंडे, और शब्द जो बनेगा मिल करके वह सॉरी वर्ण बनेगा वह ऐसे सब होगा। इसका शब्द जो होगा वह ऐसे होगा। तो यह था स्वर जो है उसका मात्राएं, स्वर का मात्राएं हम लोग देखा कैसे होता है, कैसे लग करके नए जो वर्ड बनाता है।
इसमें से स्वर के साथ जो <clears throat> दो होता है उसको अयोगवाह हम लोग माने हैं। अयोगवाह हम लोग क्यों माने हैं उसको हम लोगों ने पहले से जान चुके हैं। इसमें अयोगवाह में कौन कौन सा है, तो अ, अंग और अह जो है यह अयोगवाह में आते हैं। उसके बाद हम लोग जानेंगे अनुस्वार किसे कहते हैं, सॉरी अनुनासिक, फिर अनुस्वार। तो अनुनासिक का जो चिन्ह होता है तो वह इस तरह का होता है, इसको हम लोग चंद्रबिंदु भी कहते हैं ना। इसका उच्चारण मुंह और नाक दोनों से होता है। अनुनासिक का उच्चारण हम लोग कैसे करते हैं, मुंह से भी करते हैं और नाक से भी करते हैं, दोनों एक साथ जब स्वर इसका उच्चारण करते हैं तो दोनों एक एक साथ दोनों से हवा निकलना चाहिए, मुंह से भी और नाक से भी। आँख, पाँच, हंसी, इस तरह का शब्द है। वहीं अगर अनुस्वार का बात करें तो इसका उच्चारण जो होता है वह केवल नाक से होता है। अनुस्वार का उच्चारण नाक से होता है और यह इसका मात ऐसे करके हम लोग लगाते हैं यहाँ पे। जैसे इसका उच्चारण कैसे करेंगे, नाक से, हंस, पतंग, इस तरह का शब्द है। विसर्ग जो है इसका उच्चारण हा के समान होता है, जैसे अ। विसर्ग जो है इसका उच्चारण हम लोग क्या करते हैं, हा के समान होता है, अ। जैसे प्रातः, नमः, अतः, हा के तरह करते हैं। अब यह जो है यह आगत ध्वनि कहलाता है, अर्थात अंग्रेजी शब्दों जो हिंदी में आ गए हैं तो उसमें हम लोग इस तरह का शब्द का, इस तरह का चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे डॉक्टर, जैसे क्या है, अगर हम लोग डॉक्टर कहते हैं तो वहाँ पे इस तरह का चिन्ह का प्रयोग होता है, डॉक्टर। यहाँ पे हम लोग यह चंद्रबिंदु होने की शंका है, लेकिन यह चंद्रबिंदु नहीं है। यह क्या कहलाता है, तो यह जो है वह आगत ध्वनि कहलाता है। उसके बाद यह जो निम्न बिंदु किसको कहते हैं, तो जो शब्द के, शब्द नहीं, वर्ण के नीचे जो है बिंदु पड़ा हुआ उसे हम लोग निम्न बिंदु कहते हैं। और यह मुख्यतः दो ही वर्ण के नीचे लगता है, एक डो, डो, और दूसरा क्या है, ढ़, दूसरा ढ ओ ड़ के नीचे यह लगता है। उसको हम लोग इसके नीचे जो यह लगा हुआ है निम्न बिंदु इसको कहते हैं। उसके बाद है एक नुक्ता। नुक्ता किसको कहेंगे हम लोग? नुक्ता। तो नुक्ता क्या होता है? जो ज हो गया या फ हो गया, इस तरह के यहाँ पे देखेंगे एक बिंदु लगता है। यह क्या है, नीचे नहीं लगता है, निम्न बिंदु जैसा नीचे नहीं लगता है, अपितु यहाँ पेट में इसका लगता है, तो उसको हम लोग नुक्ता कहते हैं। उसके बाद हलंत जो है, हलंत क्या है? हल चिन्ह, हलंत, इसका प्रयोग व्यंजन के नीचे किया जाता है। यह जो हल चिन्ह है उसका प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं? तो व्यंजन के नीचे करते हैं। जैसे क के नीचे ऐसे हल लगाएंगे, अर्थात इसका मीनिंग यह होता है कि इसके साथ जो है वह आ नहीं जुड़ा हुआ है, इसका मीनिंग यह होता है, यह इसके साथ अर्थात नहीं जुड़ा हुआ है। जिन व्यंजन में स्वर नहीं होता है होता है वह हलंत का चिन्ह लगाकर उसे स्पष्ट किया जाता है। जो भी व्यंजन होगा उसमें स्वर जो है वह नहीं लगा होगा तो उसको हम लोग स्पष्ट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हलंत का प्रयोग करते हैं। जैसे यह लगा देने से पता चल जाता है कि इसमें क्या है, स्वर जो है वह जुड़ा हुआ नहीं है को। तो यह थी स्वर और कुछ जो चिन्ह है जो हम लोग प्रयोग करते हैं, जो जानना बहुत महत्वपूर्ण है वह। अब हम लोग बात करेंगे व्यंजन पर। हम लोग किस पर बात करेंगे अब? व्यंजन। व्यंजन हम लोग जानते हैं कि ऐसे ध्वनि होता है जिसे क्या है, स्वर की सहायता से बोली जाती है। स्वर की सहायता सहयोग से ही इसका हम लोग उच्चारण करते हैं। जो प्रत्येक जो व्यंजन होता है इसमें अ जो है वह क्या है, जुड़ी ही होती है। यह जो होता है प्रत्येक व्यंजन के साथ जुड़ी होती है। इसकी संख्या का बात करें तो थर्टी थ्री है। इसकी कितनी संख्या है? थर्टी थ्री है। तो अभी हम लोगों ने देखा व्यंजन किसको कह, किसे कहते हैं, तो व्यंजन जो है स्वरों की सहायता से बोली जाती है और सभी व्यंजन के साथ यह जो है वह लगा होता है। अब हम लोग व्यंजन के भेद को देखेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, जो व्यंजन का भेद है उसको जानेंगे, काइंड्स ऑफ कॉन्सोनेंट। तो व्यंजन का <clears throat> मुख्यतः तीन भेद है, स्पर्श, अंतस्थ और ऊष्म। अब यह तीनों को हम लोग समझेंगे। अंत, अंतस्थ क्या है, ऊष्म क्या है और स्पर्श क्या है। सबसे पहले स्पर्श व्यंजन जो है वह क्या है इसको जानते हैं। तो स्पर्श व्यंजन है क्या? वे व्यंजन जिसका उच्चारण करते समय वायुकंठ, वायुकंठ, तालु, मूर्धा, दांत अथवा ओठ का स्पर्श करके मुख से बाहर निकलता है। क्या कहा गया है? स्पर्श व्यंजन वैसे व्यंजन वैसे वर्ण होते हैं जिसको उच्चारण करते समय अगर हम लोग ध्यान दें तो हम लोग पाएंगे कि कंठ हो गया, तालु हो गया, मूर्धा हो गया, दांत हो गया या फिर ओष्ठ हो गया, उसको स्पर्श करते हुए क्या है, ध्वनि जब उच्चारण करेंगे तो यह सबको स्पष्ट करते हुए क्या करता है, वो बाहर निकलता है। उसी को हम लोग क्या है, स्पर्श ध्वनि कहते हैं। हमारे जो विभिन्न उच्चारण का जो यह सब जो है, तो यह सबको स्पर्श करते हुए जो ध्वनि बाहर निकलता है उसी को हम लोग स्पर्श ध्वनि कहते हैं। और यह जो स्पर्श ध्वनि है वह क से लेकर के माँ तक होते हैं। क से लेकर के माँ तक का वर्ग आएगा, चा वर्ग आएगा, टा वर्ग आएगा, सभी इसमें आते हैं। और इसकी जो संख्या है वह कितनी है, तो पच्चीस है। इसकी संख्या ट्वेंटी फाइव है। अब है अंतः अंतस्थ व्यंजन। यह जो अंतस्थ व्यंजन है सेमी कॉन्सोनेंट, वह क्या होता है? तो इसके उच्चारण करते समय जीह मुख के किसी भी भाग को पूरी तरह स्पर्श नहीं करता है। अंतस्थ व्यंजन जो होता है उसका जब हम लोग उच्चारण करेंगे तब क्या होता है, उच्चारण करते समय उच्चारण करते समय मुंह के किसी भी भाग को पूरी तरह स्पर्श नहीं करता है। स्पर्श ध्वनि में देखा कि उच्चारण करते समय मुख का जो विभिन्न भाग है उसमें क्या करता है, स्पर्श करता है। लेकिन अंतस्थ व्यंजन में सेमी कॉन्सोनेंट में क्या होता है, जब हम लोग उसका उच्चारण करेंगे तो वह जो है जिह्वा मुंह के किसी भी भाग में पूरी रूप, पूर्ण रूप से क्या है, कहीं स्पर्श नहीं करता है। उसी को हम लोग क्या है, स्पर्श ध्वनि कहते हैं। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, स्पर्श ध्वनि कहते हैं। इसकी जो संख्या है वह कितनी है, तो चार है। य र ल। इसका उच्चारण करके हम लोग देखेंगे तो हम लोग पाएंगे कि जो मुख है, कंठ है, तालु है, मूर्धा है, वह सब में क्या है, हमारे जिह्वा जो है वह स्पर्श नहीं करता। अ र ल वह बीच में ही अटक जाता है। अब है <clears throat> उष्म व्यंजन। क्या है? उष्म, थर्ड नंबर में क्या है? उष्म व्यंजन। तो उष्म व्यंजन <clears throat> वे व्यंजन होते हैं जिसके उच्चारण करते समय वायु मुख से टकराकर उष्मा पैदा करता है। उष्म व्यंजन वैसे व्यंजन होते हैं जब उसको हम लोग उच्चारण करते हैं तो वायु जो निकलता है वह मुख में ही टकरा करके, मुख से टकरा करके वह क्या करता है, उष्मा पैदा करता है। उष्मा अर्थात गर्मी ना, वह <clears throat> उष्मा पैदा करता है। तो उसको हम लोग उष्म ध्वनि कहते हैं, उसको हम लोग उष्म ध्वनि कहते हैं। उसकी जो संख्या होती है वह चार है। कौन कौन? यह सब जो है वह सब तालव्य सा, मूर्धन्य सा, दंत सा और हा, यह सब जो है वह क्या हो जाएगा, उष्म ध्वनि के अंतर्गत आएगा। अब हम लोग जानेंगे संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन क्या है, ज्वाइंट कॉन्सोनेंट। तो जब हम लोग दो अलग-अलग व्यंजन ध्वनि आपस में मिलाते हैं तब वे संयुक्त व्यंजन कहलाता है। जब हम लोग दो अलग-अलग ध्वनियों को मिलाते हैं और मिला करके एक नया शब्द बनाते हैं, सॉरी एक नया वर्ण बनाते हैं, तो वह क्या है, स्पर्श ध्वनि कहलाता है, सॉरी संयुक्त <clears throat> व्यंजन कहलाता है। संयुक्त व्यंजन में क्या होता है, हम लोग व्यंजन और व्यंजन, व्यंजन प्लस व्यंजन, तो इसमें हम लोगों ने देखा क्या कि हम लोग व्यंजन और व्यंजन को जोड़ा, और यह जो जब हम लोग व्यंजन और व्यंजन को जोड़ेंगे तो उसका रूप जो होगा पूर्ण रूप से चेंज हो जाएगा, तभी वह संयुक्त व्यंजन कहलाएगा। जैसे हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि जब क हलंत प्लस स को जोड़ रहे हैं तो यह इस तरह बनता है। अर्थात हम लोग यह जो देख रहे हैं इसका रूप जो है ना तो इससे मिल रहा है ना तो इससे मिल रहा है, किसी से मिल नहीं रहा है। तो समझने वाली बात यहाँ यह है कि जब हम लोग व्यंजन और व्यंजन को जोड़ें और उसका रूप जो है वह पूर्ण रूप से क्या हो जाए, चेंज हो जाए, परिवर्तित हो जाए, तो तभी वह क्या है, संयुक्त व्यंजन कहलाएगा, तभी वह संयुक्त व्यंजन कहलाएगा। जिसे छा जो है <clears throat> वह हम लोगों ने देखा क हलंत मूर्धन्य सा से मिलकर के बना है। वहीं ज्ञा जो है यह जा हलंत यो से मिलकर के यह जो है बना हुआ है। उसी तरह त्रा जो है ता हलंत रा से मिलकर के बना हुआ है। वहीं स्रा जो है वह तालिविसा हलंत रा से मिलकर के बना हुआ है। और सभी में देखा हम लोग यह जो है अपना रूप को जो है वह क्या कर दिया है, चेंज कर दिया है, परिवर्तन कर दिया है। इस तरह का यहाँ पे शब्द भी दिए गए हैं कुछ। तो यह थी संयुक्त व्यंजन। अब हम लोग देखते हैं द्वित व्यंजन। द्वित व्यंजन तो द्वित व्यंजन क्या होता है? जब दो व्यंजन, दो समान व्यंजन, क्या होता है इसमें, दो समान व्यंजन एक स्वर सहित स्वर, दो समान व्यंजन एक स्वर रहित स्वर सहित आपस में मिलता है तो उसको हम लोग द्वित व्यंजन कहते हैं। क्या है इसमें, जो व्यंजन होगा वह समान होगा और एक जो रहेगा उसमें स्वर रहेगा और एक जो होगा उसके साथ स्वर नहीं रहेगा। जैसे देखें हम लोग क हलंत के साथ <clears throat> अर्थात इसमें स्वर नहीं है प्लस क अगर इस तरह जुड़ता है, जैसे शब्द बन रहा है हक्का बक्का चक्का, तो यह सब जो है एक व्यंजन जो है वह स्वर से है, स्वर उसके साथ है, एक व्यंजन के साथ स्वर नहीं है, और दोनों जो होगा व्यंजन समान होगा, एक होगा, तो उसको हम लोग द्वित व्यंजन कहेंगे, उसको हम लोग द्वित व्यंजन कहेंगे।
अब थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं प्राण। इसमें अल्प प्राण और महाप्राण जो है इसको जानते हैं। प्राण अर्थात वायु, प्राण की मात्रा के आधार पर व्यंजन का भेद हम लोग करेंगे। तो उच्चारण के आधार पर व्यंजनों के निम्नलिखित दो भेद है। अगर हम लोग उच्चारण करें अर्थात जो हमारे मुख से जो वायु निकलता है उसके आधार पे अगर हम लोग व्यंजन का भेद करें तो हम लोग क्या है उसको दो भाग में बांट सकते हैं। दो भाग में उसको हम लोग बांट सकते हैं। कौन कौन? अल्पप्राण और महाप्राण। क्या क्या बाट बट कौन कौन भाग में बांटेंगे? अल्पप्राण और महाप्राण। अब है कि अल्पप्राण कहेंगे किसको? अल्पप्राण जो है किसको कहेंगे हम लोग? तो जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में प्राणवायु कम मात्रा में बाहर निकले तथा उसकी व्यंजनों की उच्चारण में महाप्राण व्यंजन की अपेक्षा कम जोर लगाना लगाना पड़े तो उसको हम लोग क्या है, या फिर उसके उच्चारण करते समय हकार जैसी ध्वनि नहीं निकले, उन्हीं को हम लोग अल्पप्राण कहते हैं। अल्पप्राण किसको कहते हैं? जिसके उच्चारण करते समय प्राणवायु जो है, मुंह से जो वायु निकलता है वह क्या है, कम निकले। इसके साथ साथ क्या होता है, जो उच्चारण करते समय हकार जैसी हकार जैसी ध्वनि ना निकले, उसी को हम लोग क्या है, अल्पप्राण कहते हैं। और यह जो होता कौन है, तो प्रत्येक वर्ग के प्रथम, तृतीय, पंचम तथा अंतस अंतस अस्त अंतस्थ और जो व्यंजन होते हैं अंतस्थ व्यंजन, वही सब क्या अल्पप्राण के अंतर्गत में आता है। प्रत्येक वर्ग का प्रथम, तृतीय, पंचम अंतस्थ व्यंजन जो है वह अल्पप्राण कहलाते हैं। जैसे का वर्ग में हम लोग देखें तो का हलंत, ग, और यह जो है यह सब क्या है, अंतस्थ अल्प प्राण कहलाएगा। उसी तरह चा वर्ग में यह, टा वर्ग में, ता वर्ग में, पा वर्ग में और यह सब अंतस्थ ध्वनि है।
तो यहाँ हम लोगों ने देखा अल्प प्राण किसे कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, महाप्राण। क्या है? महाप्राण। महाप्राण किसको कहेंगे? तो इसके उच्चारण करते समय क्या होता है, अल्प प्राण व्यंजनों की अपेक्षा प्राणवायु कुछ अधिक मात्रा में निकलता है। जब हम लोग वैसे वर्ण जिसके उच्चारण करते समय अल्प प्राण के जो व्यंजन है उसके अपेक्षा अधिक वायु निकले तो उसको हम लोग महाप्राण कहते हैं। और इसमें क्या है, हा जैसी ध्वनि होती है, इसका जब उच्चारण करेंगे तो लगेगा उसके साथ हा का भी उच्चारण कर रहे हैं। तो वैसे को वर्ण <clears throat> जिसके उच्चारण करते हुए अल्प प्राण की अपेक्षा अधिक वायु मुंह से निकले और हा जैसा ध्वनि निकले तो उसको हम लोग महाप्राण कहते हैं। और यह जो महाप्राण होता है प्रत्येक वर्ग के, प्रत्येक वर्ण के दूसरे और चौथे वर्ण जो होता है वह महाप्राण होता है। प्रत्येक जो वर्ग है उसका जो दूसरा और चौथा तथा उष्म व्यंजन जो है वह सब महाप्राण कहलाता है, जो यहाँ पे दिए गए हैं। अब है <clears throat> वर्णों का उच्चारण स्थल। हमारे जो हिंदी है उसका वर्ण का उच्चारण स्थल जो है साइंटिफिक साइंटिफिक है, जो वैज्ञानिक है, जो यहाँ पे यहाँ पे क्या है दिए गए हैं, जो हम लोग यहाँ देख सकते हैं। कंठस्थ जो है, कंठ जो है उसका, उससे क्या क्या उच्चारण होता है, तो ओ, आ, क वर्ग और हा का उच्चारण उससे किया जाता है। उसी तरह अगर तालु का बात करें, तालु, तालव्य, इसका उच्चारण, तालव्य जो है इसका उच्चारण <clears throat> इससे क्या क्या होता है, तो छोटी ई, बड़ी ई, चा वर्ग, अंतस्या और सा। यह जो तली विषय है इसका उच्चारण तालु से होता है। फिर अगर मूर्धा का, मूर्धा का बात करें तो मूर्धा से टा वर्ग, री, र, मूर्धन सा जो होता है इसका उच्चारण होता है। दंत से बात करें तो ता वर्ग और ल और सा का उच्चारण होता है। अगर ओष्ठ जो है उसका बात करें तो ओष्ठ से उ, ओ और पा वर्ग का उच्चारण होता है।
फिर हम लोग देखें तो नासिक जो है वह <clears throat> उसको अनुनासिक कहते हैं। वह जो वर्ग होता है उसका लास्ट वाला जो सभी जो वर्ड है, वर्ण है, उसका उच्चारण नासिक से होता है। और कुछ वर्ण जो है उसका उच्चारण जो हमारा जो उच्चारण का अंग है <clears throat> उसमें दोनों दो उच्चारण वर्ण वर्ण अंग का सहयोग लेना पड़ता है। जैसे कंठ और तालु से हम लोग उच्चारण करते हैं ए और ऐ का। कंठ और ओष्ठ से हम लोग ओ और औ का उच्चारण करते हैं। वहीं दंत और ओष्ठ से हम लोग व का उच्चारण करते हैं। तो यह था हमारा जो वर्ण है उसका कौन सा अंग से हम लोग क्या है, क्या क्या उच्चारण करते हैं। अब है सयुंक्ताक्षर। सयुंक्ताक्षर, तो सयुंक्ताक्षर जो है वह क्या है? तो इसमें क्या होता है, व्यंजन का व्यंजन से संयोग होता है। व्यंजन से व्यंजन का संयोग तो हम लोग पहले भी किए थे और फिर कर रहे हैं, इसमें क्या अंतर है उसको हम लोग देखेंगे। व्यंजन का व्यंजन से संयोग होने पर अनेक नई ध्वनियाँ बनती है। व्यंजन से व्यंजन के मेल, यहाँ पे कुछ नियम दिए गए हैं। यहाँ पे जो व्यंजन से व्यंजन का <clears throat> मेल होगा उसमें पूर्ण रूप से वह अपना रूप को क्या है, नहीं बदलता है। संयुक्त व्यंजन में हम लोगों ने देखा था कि वह जो है अपना रूप जो है पूर्ण रूप से बदल देता था जब व्यंजन से व्यंजन मिलता था तब, लेकिन यहाँ मिलने के बाद वह रूप जो है अपना चेंज नहीं करता है। और व्यंजन से व्यंजन के मेल के लिए कुछ रूल है, नियम है जो यहाँ दिए गए हैं। फर्स्ट रूल है खड़ी पाई हटा करके, खड़ी पाई को जो है <clears throat> जो इस तरह होता है उसको हटा करके हम लोग व्यंजन व्यंजन मेल करेंगे। जैसे ना हलंत अंतस्य आ मिला करके <coughs> नया बना हुआ है और इससे शब्द जो है अन्याय है। तो इसमें देखें हम लोग, यह जो ना हलंत अर्थात इससे जो खड़ी पाई यह वाला जो है उसको हटा दिया गया है, वह ऐसे हो गया। तो एक रूल है कि <clears throat> जो वर्ण होगा उससे खड़ी पाई को हटा करके हम लोग व्यंजन व्यंजन को जोड़ेंगे। दूसरा है रूल इसका कि घूंड़ी हटाकर। अब घूंड़ी होता क्या है, तो <clears throat> का और फा का जब अन्य व्यंजनों के साथ मिलता है वह, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, घूड़ी को हटा देते हैं। अर्थात इस तरह का जो रहता है उसको हम लोग क्या करते हैं, हटा देते हैं। जैसे अगर बात करें का ऐसे लिखा होता है, अगर हम लोग इसको अन्य किसी से जोड़ना है तो यह ऐसे हो जाता है, <clears throat> अर्थात यहाँ पे यह वाला जो है वह क्या हो गया, हट गया, तो उसी को घूड़ी कहते हैं। तो वर्ण जो व्यंजन होता है उसको हम लोग व्यंजन व्यंजन जोड़ जोड़ते हैं, तब कभी-कभी क्या करते हैं उसको घूड़ी को भी हटाते हैं। उसके बाद बिना पाई वाले व्यंजन, जो बिना पाई वाले व्यंजन होते हैं उसको क्या करेंगे हम लोग, तो <clears throat> बिना पाई वाले व्यंजन जो होता है, जिसे यह सब जो ट ठो ड वगैरह है, द वगैरह है, जब किसी व्यंजन से मिलता है तब उसमें क्या करते हैं, और रहित होने बनाने के लिए नीचे हलंत लगाते हैं। इसमें क्या करते हैं, उससे जो अ जो लगा सभी व्यंजन के साथ जो अ जुड़ा हुआ है उसको हटाने के लिए <clears throat> हम लोग क्या करते हैं, उसके नीचे हलंत लगा देते हैं, ऐसे करके, ऐसे हाँ के नीचे तो हलंत लगा देते हैं हम लोग। इससे पता चल जाता है कि उसमें क्या है, अ जो है वह नहीं लगा हुआ है। अब है कि रा के सहयोग से बनने वाला व्यंजन, अगर रा के सहयोग से अगर <clears throat> कोई बन रहा है तो उसको हम लोग क्या करते हैं उस समय, तो रा में स्वर ना होने पर उसे रेप कहा जाता है। रा में अगर स्वर ना हो तो उसको रेप कहा जाएगा। जैसे लिखा क्या, इसे इस दशा में उसको ऐसे करके लिखा जाएगा अपने अलग वर्ण के ऊपर, और कभी-कभी यह वर्णों के ऊपर इस तरह करके लिख ऊपर में लग जाएगा, प्रयुक्त होता है। जिसे जो रा रहित जो है, रा, रा में स्वर रहित जो है वह ऐसे लिखा जाएगा। अगर वह कहीं दा के साथ मिलता है तो वह दा के क्या है ऊपर हो जाएगा, दा के यहाँ ऊपर ऐसे लिखा जाएगा।
उसी तरह कहीं कहीं क्या होता है, यह जैसे अगर पा है तो पा के ऊपर ना लिखा जा करके यहाँ इसका पेट में लिखा जाएगा। उसी तरह अगर डा टा वर्ग जो है <clears throat> उसमें अगर रा जुड़ेगा तो वह इस तरह का हो जाता है। तो इसका इस तरह का कुछ रूल है। जैसे कि अगर टा के साथ अगर जुड़ रहा है तो टा जो होता है, आधा टा जो होगा वह कैसे होगा, आधा टा ऐसे होगा और आधा रा भी है, इसका आधा ही लेना है तो आधा टा के साथ ऐसे रा को आधा ऐसे हम लोग जोड़ देते हैं और ऐसे हम लोग लिखते हैं। उसी तरह अगर उ उ की मात्रा का प्रयोग अगर हम लोग रा के साथ करना है तो हम लोग कैसे करेंगे, तो अगर हम लोग उ जो है इसका प्रयोग करना है तो रा के साथ तो इस तरह करेंगे, लेकिन अगर दीर्घ उ का प्रयोग करना है तो इसके लिए हम लोग ऐसे करके करना होगा। दोनों में अंतर क्या है समझ में आ गया होगा आप लोगों को क्या है। <clears throat> तो यह सब क्या था, रा का प्रयोग हम लोग <clears throat> जो अगर उसको आधा रा का प्रयोग जो अन्य वर्णों के साथ जोड़ने पर करते हैं वह कैसे करते थे वह हम लोगों ने देखा। तो यह सब कुछ प्रमुख थी यहाँ पे। अब जो हम लोगों ने पाठ जो पढ़ा है उसमें जो छन करके प्रमुख जो बातें आए हैं वह इस प्रकार है। क्या है, वह मूल ध्वनि जिसके और खंड ना किया जा सके उसे हम लोग क्या कहेंगे, वर्ण कहेंगे। जिसका हम लोग तो अन्य टुकड़ा नहीं कर सकते हैं उसको हम लोग वर्ण कहेंगे। वर्ण जो होता है दो तरह का होता है, स्वर और व्यंजन। और स्वर जो होता है उसका तीन भे-, भेद किया गया है, हर स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। व्यंजन जो है उसका भी तीन भाग किया गया है, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। उसके बाद जो है अनुनासिक स्वर से क्या होता है, वायु मुंह और नाक से दोनों से निकलता है। अनुना-, अनुनासिक जो है वह स्वर मुंह और नाक से दोनों से वायु निकलेगा, अनुनासिक स्वर का उच्चारण करेंगे तब। वहीं अगर वर्णों का उच्चारण मुख के विभिन्न अवयवों का सहायता लिया जाता है। उसके बाद वर्णों के उच्चारण करते समय हम लोग मुंह के विभिन्न जो अवयव है उच्चारण स्थल उसका हम लोग सहयोग लेते हैं।
उच्चारण के आधार पे, उच्चारण के आधार पे हम लोग व्यंजन को दो भाग में बांटते हैं। व्यंजन को दो भाग में बांटते हैं उच्चारण के आधार पे, अल्प प्राण और महाप्राण। तो यह कुछ थी विशेष वर्ण विचार जो है चैप्टर उसका। ओके, धन्यवाद। अगर आप लोगों को मैंने जो साझा किया है वह अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और फॉरवर्ड भी करें। धन्यवाद।